Hello guys, welcome to my YouTube channel WOW VIDEOS। और दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूँ 31 अगस्त 2018 के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस जो आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में इंडोनेशिया के जकार्ता में चल रहे एशियन गेम्स 2018 में भारतीय महिला रिले टीम ने भारत के लिए कौन सा मेडल जीता है। आपके ऑप्शन है ए ब्रॉन्ज मेडल, बी रजत पदक, सी स्वर्ण पदक या फिर डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों हाल ही में भारतीय महिला ने भारतीय महिला रिले टीम ने four into four hundred metre महिलाओं की रिले रेस में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। आपके ऑप्शन सी सही हो जाएगा आपका स्वर्ण पदक। ठीक है, अब इसके बारे में, इस इवेंट के बारे में कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताता हूँ। तो ये फोर इंटू फोर क्लास महिलाओं में जो इसमें च-, चार प्लेयर भाग लेते हैं, जो आप फोटो में देख पा रहे होंगे यही चारों प्लेयर हैं। इनका नाम है हिमा दास, विस्माया वेलुआ कोरा-, कोरोथ, उपम्मा राजू और सरिता बेन गायकवाड़। तो इन चारों जो एथलीट हैं इन्होंने भारत के लिए महिला रिले रेस में तीन मिनट अट्ठाईस दशमलव सात सौ सेकेंड में जो है रेस पूरी करके भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। साथ ही साथ इसी प्रतियोगिता में बहरीन ने सिल्वर मेडल और वियतनाम में नाम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको इतने पॉइंट्स मिल जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में किस राज्य की हाई कोर्ट ने एनएचएआई को देश के सभी टोल प्लाजा पर वीवीआईपी कारों के लिए अलग से लेन बनाने का निर्देश जारी किया है। आपके ऑप्शन है A Punjab high court, B Haryana high court, C Gujarat high court या फिर डी मद्रास हाई कोर्ट। तो दोस्तों हाल ही में मद्रास हाई कोर्ट ने एन एच आई से कहा है कि जो देश के सभी टोल प्लाजा हैं उन पर वीवीआईपी कारों के लिए अलग से लेन बनाने की सुविधा दी जाए। तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मद्रास हाई कोर्ट। ठीक है, अब इसमें एक टर्म यूज हुई है एनएचएआई, इसके बल-, इसके बारे में मैंने अप-, अपनी प्रीवियस वीडियो में कई बार बताया है, एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले तो एनएचआई का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। एनएचआई का फुल फॉर्म है national highway authority of India. ठीक है, national highway authority of India, और ये मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे के अंतर्गत आती है। अब बात आप या, अब बात यहाँ पे आती है ministry of road transport and highway. तो आपको पता होना चाहिए कि भारत के करंट रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे मिनिस्टर कौन है, तो नितिन गडकरी हैं भारत के करंट रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे मिनिस्टर। और साथ ही साथ जो एनएचएआई की स्थापना हुई थी वो हुई थी 1988। ठीक है, 1988 में एनएचएआई की स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और इससे एक इंपॉर्टेंट और क्वेश्चन और बनता है कि एनएचएआई के करंट चेयरमैन कौन है, तो उनका नाम है यदवीर सिंह मलिक। ठीक है, आपको नाम याद रखना है, यदवीर सिंह मलिक एनएचएआई के करंट चेयरमैन है। ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको इतने सारे पॉइंट्स मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन।
दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि एशियन गेम्स 2018 में पुरुषों के 1500 मीटर दौड़ में भारत के लिए जिनसन जॉनसन ने कौन सा पदक जीता है? आपके ऑप्शन है ए कांस्य पदक, बी स्वर्ण पदक, सी रजत पदक या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हाल ही में जो है पुरुषों की 1500 मीटर दौड़ में जिनसन जॉनसन ने तीन मिनट चौवालीस दशमलव सात सौ सेकंड में रेस पूरी करके भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गोल्ड मेडल। ठीक है, इससे पहले इन्होंने 800 मीटर की प्रतियोगिता में भारत के लिए रजत पदक जीता था और साथ ही साथ मैंने जैसे आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि 800 मीटर की रेस में भारत के लिए जो है मंजीत सिंह ने गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में भारतीय भाषाओं को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर प्रमोट करने के लिए नौ लेखा प्रोजेक्ट, आपको नाम याद रखना है, नौ लेखा प्रोजेक्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आपके ऑप्शन है ए नीति आयोग, बी सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, सी गूगल या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हाल ही में गूगल ने नौ लेखा प्रोजेक्ट जो भारतीय भाषाओं को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर प्रमोट करता है उसको जो है लॉन्च किया है। अब इसमें नौ लेखा जो है एक संस्कृत वर्ड है, इसका मत, जो हिंदी मतलब होता है उसका मतलब है लिखने का नया तरीका। ठीक है, लिखने का नया तरीका इस नाम से एक प्रोजेक्ट गूगल ने लॉन्च किया है। इसके द्वारा भारत में चलने वाली ऑफलाइन जो भारत में चलने वाले जो ऑफलाइन न्यूज़पेपर हैं और जो मैगजीन्स हैं उनको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मजबूत करना या फिर उनको प्रमोट करने के लिए इस जो है प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई है गूगल द्वारा। ठीक है, तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, गूगल। ठीक है, चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में विश्व के सबसे बड़े open innovation model smart India hackathon 2019 के को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आपके ऑप्शन है A Ramnath Kovind, B Narendra Modi, C Rajnath Singh या फिर डी प्रकाश जावड़ेकर। तो दोस्तों हाल ही में भारत के केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर, जो आप फोटो में देख पा रहे होंगे बीच में है, यही है भारत के करंट केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर, और इन्होंने स्मार्ट इंडिया हैकथन 2019 के तीसरे संस्करण का जो है जो है नई दिल्ली में जो इसका अनावरण किया है। तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, प्रकाश जावड़ेकर। ठीक है, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि स्मार्ट इंडिया हैकथन है क्या? तो स्टूडेंट की डेली रूटीन में, ठीक है, स्टूडेंट स्टूडेंट्स लोगों की डेली रूटीन में आने वाली जो समस्याएँ हैं उनके समाधान के लिए स्मार्ट इंडिया हैकथन कार्य करता है। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में किस महासागरीय पर किस महासागरीय परियोजना के विकास के लिए मंत्रिमंडल समिति ने मंजूरी दी है? आपके ऑप्शन है ए स्मार्ट A E smart, B O smart, C I smart या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल ने ओ स्मार्ट परियोजना है जो महासाग जो महासागरी परियोजना है, महासागरी परियोजनाओं के विकास के लिए कार्य कर रही है, वो तो आपका उसकी जो है उसको मंजूरी दी है, अब तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ओ स्मार्ट। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इस, इस जो इसकी जो योजना है इसके तहत क्या-क्या चीज़ें आएंगी। तो इसके तहत जो है ओशन डेवलपमेंट के अंतर्गत आने वाली सोलह उप परियोजनाएं जैसे रक्षा, मत्स्य पालन जिसे हम मछली पालन बोलते हैं, समुद्र तटीय उद्योग जो हैं, और साथ ही साथ मछुआरों को इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर हैं? आपके ऑप्शन है A Nepal, B Myanmar, C Bangladesh या फिर डी श्रीलंका। तो दोस्तों हाल ही में जैसा मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि बिम्स्टेक का जो है इसका चौथा जो शिखर सम्मेलन हो रहा है वो नेपाल की राजधानी काठमांडू में, और वहीं पर शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने दो दिवसीय दौरे पर हैं। तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, नेपाल। अब बिम्स्टेक के बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में कई बार बताया है। बिम्स्टेक है वो जो बंगाल की खाड़ी है उसके समीपवर्ती देशों का एक ग्रुप है। ठीक है, ठीक है, आपको और मैंने अपनी इस प्रीवियस वीडियो में आप देख सकते हैं इसके बारे में कई चीज़ें पॉइंट्स बताई हैं। साथ ही साथ ये जो चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन होता है इसमें किन मुद्दों पर बात होगी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें जो है शांतिपूर्ण समृद्ध एवं जो है इसके अंतर्गत आतंकवाद, स्थानीय संपर्क एवं व्यापारिक रिश्तों पर बातचीत होगी। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? आपके ऑप्शन है ए नेपाल, बी रूस, सी बुल्गारिया या फिर डी वियतनाम। तो दोस्तों हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए बुल्गारिया के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इस जो समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है इसका उद्देश्य है पर्यटन, आपसी जानकारियों का साझा और पर्यटन संबंधी डाटा का विस्तार करना। ठीक है, तो इन तीन मुद्दों पे जो है समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में नमामि गंगा प्रोजेक्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको मार्क कर लीजिएगा। नमामि गंगा प्रोजेक्ट के तहत राष्ट्रीय गंगा स्वच्छ मिशन के लिए कितने राज्यों के लिए डेढ़ सौ करोड़ की परियोजना को मंजूरी दी गई है? आपके ऑप्शन है ए दो राज्यों के लिए, बी पांच राज्यों के लिए, सी तीन राज्यों के लिए या फिर डी फोर चार राज्यों के लिए। ठीक है, तो दोस्तों हाल ही में चार राज्यों के लिए जो है डेढ़ सौ करोड़ की परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है जो राष्ट्रीय गंगा स्वच्छ मिशन के तहत कार्य करेंगे।
अब मैं उन राज्यों का आपको नाम बताता हूँ, आप नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए। पहला राज्य है उत्तराखंड, दूसरा है उत्तर प्रदेश, तीसरा है बिहार और चौथा है पश्चिम बंगाल। ठीक है, तो ये चार राज्य हैं जिनके लिए डेढ़ सौ करोड़ की परियोजना को मंजूरी दी गई है। अब इन परियोजनाओं के तहत क्या-क्या चीज़ें होंगी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके तहत गंगा के घाटों का विकास किया जाएगा, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाए जाएंगे और साथ ही साथ जो छोटी नदियां हैं और नाले हैं जो गंगा में मिलते हैं उनको गंगा में मिलने से रोका जाएगा, उसके लिए भी प्लान जो है तैयार किया जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है, इसमें आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब दोस्तों इसमें जैसे मैं अपनी आप आजकल के डेली वीडियो में एक सेगमेंट लेके आ रहा हूँ जिसमें हम इंडोनेशिया में चल रहे एशियन गेम्स दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह के जो डेली मेडल्स टैली है उसमें भारत कौन-कौन से मेडल जीत रहा है उसके बारे में मैं लेके आता हूँ। तो उसी, उसी के अंदर आज मैं फिर लेके आया हूँ। तो इसमें भारत जो है पंद्रह सौ मीटर महिलाओं की दौड़ में चित्र उन्नी कृष्णन ने, चित्रा उन्नी कृष्णन ने भारत के लिए कांस्य पदक जीता है। डिस्कस थ्रो में महिलाओं के लिए, महिलाओं की प्रतियोगिता में डिस्कस थ्रो में सीमा पुनिया ने कांस्य पदक और four into four class relay race पुरुषों की प्रतियोगिता में भारत ने सिल्वर मेडल जीता है। और इन पद-, पदकों के साथ जो है, अ, तीस अगस्त दो हज़ार अठारह को भारत टोटल फिफ्टी नाइन पदकों के साथ टैली में आठवें पोजीशन पे है, जिसमें तेरह गोल्ड, अ, जो है इक्कीस सिल्वर और बाईस ब्रॉन्ज मेडल है। ठीक है, तो आपको इतने सारे पॉइंट्स यहाँ पे मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अब, और वैसे मैं UNACADEMY पे पढ़ाता हूँ, आप दिए गए लिंक पे मुझे UNACADEMY फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी जो है साथ में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि अगली कोई भी वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।